Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करेंगे pregnancy के दौरान सोने का सही तरीका क्या रहता है। जी हाँ, ये बात वैसे लगती है छोटी कि सोने का भी तरीका, लेकिन pregnancy में कुछ चीज़ों का इम्पोर्टेंस रहता है। वैसे ऐसा नहीं है कि आज हम जो बात करेंगे आपको एक ही पोजीशन में सोना है, कभी नौ महीने तक दूसरी पोजीशन में सो ही नहीं सकते, लेकिन कुछ ऐसी पोजीशन है जिसमें आपको नहीं सोना चाहिए। pregnancy के दौरान उस पोजीशन में सोने से आपको दिक्कत आ सकती है, आपके अंदर भी ब्लड सर्कुलेशन जो रहता है वो कम हो जाएगा, बच्चे के अंदर जो आपके अंदर से बच्चे के अंदर ब्लड पहुंचता है तो वो ब्लड सर्कुलेशन भी कम होगा, बच्चे का ग्रोथ कम हो सकता है, आपको बैक की दिक्कत रह सकती है, आपको सूजन आ सकती है, बच्चे का वजन कम बढ़ेगा। तो यदि यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान रखेंगे सोने में, यानी कि हम जैसे बताए उस तरह से आप सोने की ट्राई करेंगे pregnancy में, स्पेशली तीसरे चौथे महीने के बाद, तो बच्चे का वजन बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, उसके अंदर जो न्यूट्रिशन जाना चाहिए वो अच्छे से जाएगा, आपकी pregnancy भी हेल्दी रहेगी, आपको ना एडिमा की यानी कि सूजन की, बैक की किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। तो pregnancy में किस तरह से सोना चाहिए और यदि आपको नींद में दिक्कत आ रही है तो उसके भी हम सॉल्यूशन बताएंगे। यदि आप चाहते हैं कि pregnancy के दौरान गहरी अच्छी नींद चाहिए जिससे पूरा दिन आप फ्रेश रह पाए, तो उसका भी हम सॉल्यूशन आज बताने वाले हैं, तो आखिरी तक जुड़े रहिएगा। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिए। अगर अभी तक Subscribe नहीं किया गुरु, आ, Garbh Guru channel को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो यहाँ पर सोने की बात करें तो pregnancy के दौरान पहले तीन महीने में जो सबसे ज़्यादा डाउट आता है वो है उल्टा सो सकते हैं हम, क्योंकि ज़्यादातर लेडी को दिक्कत रहती है कि उसको pregnancy के पहले उल्टा सोने की हैबिट रहती है और pregnancy के बाद घर वाले बोलेंगे कि अभी तक बिल्कुल उल्टा नहीं सो सकते वरना अबॉर्शन के चांस बढ़ जाएंगे। तो क्या सच है? बिल्कुल नहीं। pregnancy के पहले तीन महीने में आप किसी भी पोजीशन में सो सकते हैं, यानी कि आप राइट साइड लेफ्ट साइड करवट लेके सीधा सो सकते हैं, या फिर आप उल्टा भी सोना चाहे, यानी कि नींद में भी आप किसी भी पोजीशन में सोए, लेकिन बीच में आपकी हैबिट के अनुसार आप उल्टे हो जाते, फिर आपकी नींद खुलते आप उल्टे रहते और उसको एंजाइटी आ जाती कि अब तो मैं उल्टी हो गई थी, बच्चे को तो कोई नुकसान नहीं होगा। तो ऐसा नहीं है, आप वहाँ पे नींद में उल्टे हो जाते हैं, उल्टे सोने थोड़ी देर सोते हैं, उससे बच्चे को कोई नुकसान नहीं आएगा, क्योंकि पहले तीन महीने में बच्चेदानी का ग्रोथ ही नहीं होगा, बच्चा बिल्कुल छोटा रहेगा। तो पहले तीन महीने में वहाँ पे कोई भी तरह की डिफरेंस वैसे नहीं पता चलेगा, ना आपकी बॉडी को ना आपको। तो आप पहले तीन महीने में तो कोई भी पोजीशन में सो सकते हैं।
लेकिन चौथे पाँचवें महीने से आपकी बच्चेदानी का ग्रोथ भी होगा, बच्चेदानी का वजन भी बढ़ेगा। देखिए हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे पहले तीन महीने में बच्चे का यदि आप ग्रोथ देखेंगे, बच्चे का शेप भी देखेंगे, तो वहाँ पे बिल्कुल वो तीन महीने ख़त्म होने के बाद एक ह्यूमन बेबी की तरह दिखेगा। पहले वो पूरा उसका साइज एंड शेप अलग ही रहेगा। तो यहाँ पर चौथे महीने से आप यहाँ पर देख सकते किस तरह से आपका बच्चा बड़ा हो रहा है। तो चौथे महीने से आपका बच्चेदानी का ग्रोथ होना शुरू होगा और पाँचवें महीने के बाद, छठा महीने के बाद वो वहाँ पे बढ़ता जाएगा, बच्चे का वजन भी बढ़ेगा, बच्चेदानी का भी ग्रोथ होगा। अब यहाँ पे क्या रहता है कि आपका ये जो बच्चेदानी है, तो ये समझो बच्चेदानी है, तो उसी के नीचे मेन वेन रहती है, हमारी ह्यूमन की ब्लड सर्कुलेशन की मेन जो नस रहती है, तो ये यहाँ पे रहेगी। अब जैसे जैसे वजन बढ़ेगा तो अब उसके ऊपर प्रेशर आएगा, इसके ऊपर प्रेशर आएगा तो आपको जो वापस ब्लड जाना चाहिए वो नहीं जाएगा और उसके चलते आपको हेडेक होना, चक्कर आना, हाथों पैरों में झंझनाहट होना, सूजन आना, बेकिक रहना, बेकिक ज़्यादा रहेगी। यदि आप वहाँ पे सीधा सोते, ऐसे ही सीधा सोने की किसी को बेट रहती, सीधा सोएंगे तो दिक्कत आएगी। अब उसको हम ना सोना चाहते, अब ये सब सिम्टम हमें ना चाहिए, तो कैसे सोना, आइडियल पोजीशन क्या है, left side, left lateral side आपको करवट लेके सोना है। लेफ्ट साइड करवट लेके सोएंगे तो बच्चे तक जो खून जाता है, जो उसके अंदर न्यूट्रिशन मिलेगा वो बहुत ही तेज़ी से अच्छा मिलेगा। तो लेफ्ट साइड सोने की ट्राई कीजिए। इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि आप कभी सीधे नहीं सो सकते, कभी राइट में नहीं सो सकते। ज़्यादातर जब तक आप कॉन्शियस है लेफ्ट साइड में सोने की ट्राई करो, जैसे दोपहर में सोते हैं या फिर आराम के लिए सोफे पे सोते हैं या रात में सोते हैं, आप वहाँ पर लेफ्ट साइड सोने की ट्राई करो। फिर नींद में आप वहाँ पे राइट हो जाए, कभी आप वहाँ पे सीधे हो जाए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब तक आप वहाँ पे कॉन्शियस है लेफ्ट लेटरल साइड सोने की ट्राई कीजिए। तो हमने जैसे बताया बच्चे का वजन बहुत ही तेज़ी से बढ़ेगा। स्पेशली यदि किसी को अभी ऐसा बोला गया है कि आपका पानी कम है, सातवें आठवें महीने के बाद ये दिक्कत आती है, आपको यदि पानी कम बोला गया है या ऐसा बोला गया है कि बच्चे का विकास कम है या फिर उसके अंदर वहाँ पे जो ग्रोथ होना चाहिए वो नहीं है, प्लेसेंटा का कैल्सिफिकेशन है, तो इस पोजीशन में आप कंप्लीट बेड रेस्ट कर लो। लेफ्ट साइड सोते रहे, कंप्लीट बेड रेस्ट करिए और प्रोटीन इंटेक अच्छा रखो। प्रोटीन के लिए अंडे खा सकते हैं, पनीर खा सकते हैं, प्रोटीन पाउडर वाला दूध, टोफू, आप वहाँ पे प्रोटीन खा के कंप्लीट बेड रेस्ट करके लेफ्ट लेटरल साइड में सोएंगे तो विद इन वन मंथ आप फिर अल्ट्रासाउंड करेंगे। स्पेशली उसके लिए जिसको बोला गया है कि आईयूजीआर हो गया, बच्चे का वजन बहुत ही कम है, अब उसको बहुत ज़्यादा चिंता वाली बात हो, तो भी आठ दस दिन में वहाँ पे बच्चे का विकास बहुत ही तेज़ी से बढ़ेगा। तो यहाँ पर लेफ्ट लेटरल साइड साइड में आप सोते हैं, बहुत ही अच्छा रहता है प्रेगनेंसी के लिए। और यदि नींद आने में दिक्कत आती है, रात में बार बार आपको नींद खुल जाती है, यूरिन के लिए ज़्यादा जाना पड़ता है, आपको हाथों पैरों में दर्द रहता है, तो आप वहाँ पे नारियल पानी डेली 10 बजे पिए। शाम को नारियल पानी कभी मत पियो, वरना रात में यूरिन बढ़ जाएगा, ये ये दिक्कत। सुबह में 10-11 बजे के आसपास नारियल पानी पी लो ताकि रात में यूरिन कम आए, सुबह में आपका फ्लश आउट हो जाए। दूसरा, वहाँ पे आप एक बार दिन में कभी भी एक बार नींबू पानी पीजिए, क्योंकि नींबू पानी के अंदर नमक आएगा, सोडियम आएगा, तो वो आपके सोडियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, ये सब ऐसे चीज़ें जो आपको हाथों पैरों में जो दर्द बना रहता है, खिंचाव आता है, वो नहीं आने देगा। तो नींबू पानी पिए आप। दूसरा, वहाँ पे रात में सोते समय दूध पी के सोइए। रात में दूध पी के सोने से गहरी अच्छी नींद आती है। फिर भी दिक्कत आती है तो हाथों और पैरों में, तलवों में आप वहाँ पे ऑयल मसाज कीजिए। गाय का देसी घी हो तो उसका मसाज कीजिए। दूसरा, ऑयल मसाज करने के बाद सॉक्स पहनना ना भूले, वरना ऑयल मसाज करके रात में सोएंगे, बीच में यूरिन के लिए उठेंगे, स्लिपरी रहेंगे पाँव, तो दिक्कत आ सकती है। तो उसके बाद सॉक्स पहनिए, या फिर बीच में उठते हैं तो स्लीपर्स पहनिए, या फिर उसके बाद पैर को धो लीजिए। लेकिन ऑयल मसाज के बाद आप चलना ऐसे बेर फुट चलना अवॉइड करेंगे। तो ये रहेगी सब चीज़ें जिसमें नींद अच्छे से आए। लेकिन आठवें नौवें महीने पे आपके इंटेस्टाइन ऊपर आ जाते हैं, जिसके चलते गैस एसिडिटी रहेगी, थोड़ी सी ब्रीथिंग में भी डिफ़िकल्टीज रहेगी। तो आप एक पिलो एक्स्ट्रा ले सकते हैं और डिनर आप सात बजे के पहले कर लो और डिनर हल्का रखिए, उसमें स्पाइसी चीज़ ना खाइए ताकि इरेक्टेशन डकार की दिक्कत ना आए, एसिडिटी की दिक्कत ना आए। तो प्रेगनेंसी के दौरान नींद का बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है ये बच्चे के ग्रोथ के लिए, आपके अच्छे हेल्थ के लिए। रात में नींद नहीं आएगी तो पूरी दिन सुस्ती रहेगी, स्पेशली वर्किंग लेडी तो बात ही ख़त्म। तो रात में अच्छी नींद आना ज़रूरी है और लेफ्ट साइड में सोएंगे तो बच्चे का वजन भी तेज़ी से बढ़ेगा, आपको या बच्चे में कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएगा। इसमें कुछ डाउट है, कुछ कन्फ्यूजन है, डिफिकल्टीज है, कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और अभी तक Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल फ्री है। तो चलिए फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.